Hello my dear students, welcome back to one more class. आज की इस क्लास में हम स्टडी करने वाले हैं हेलोएल्केन्स और haloarenes के कुछ मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन। स्टूडेंट्स, जैसे कि हमें पता है कि हमारा एग्जाम 14 दिसंबर को है। इसी सीरीज में मैंने इसके पहले सॉल्यूशन और सॉलिड स्टेट चैप्टर के कुछ क्वेश्चंस पोस्ट किए गए हैं। I hope आप सभी ने वो क्वेश्चंस देखे भी है और साथ में उसको अच्छे से समझा भी है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम फर्स्ट क्वेश्चन से। फर्स्ट क्वेश्चन में क्या कहा गया है हमसे, देखिए पूछा गया है कि which of the following is vinylic halide. तो अब सबसे पहले तो हमें ये पता होना चाहिए कि विनाइलिक हैलाइड क्या होता है। विनाइलिक हैलाइड क्या होता है? विनाइलिक हैलाइड में हम देखते हैं कि जो हैलोजन जो रहता है वो डायरेक्टली अटैच रहता है डबल बॉन्ड से। तो यहाँ पर देखते हैं, यहाँ पर डायरेक्टली डबल बॉन्ड से अटैच नहीं है, इसमें भी नहीं है, इसमें ये ऑप्शन है और इसीलिए this is the correct answer. यहाँ पर भी देख सकते हैं डबल बॉन्ड से डायरेक्टली अटैच नहीं है। अब आते हैं हमारे सेकेंड क्वेश्चन की तरफ। क्या बोला गया है, the position of Br in the compound is. अब देखिए ये जो Br की पोजीशन है can be classified as, ये हमें फाइंड आउट करना है। तो यहाँ पर देखो ये कैसा स्ट्रक्चर है, मैं यहाँ साइड में लिखकर बताती हूँ। CH3, फिर उसके बाद में CH है, फिर डबल बॉन्ड है, फिर CH है और CH के बाद में एक कार्बन है और उस कार्बन से Br attached है और फिर हमारे पास में CH3 और यहाँ पर CH3 है। तो अब आप अगर ध्यान से देखोगे तो यहाँ पर समझ पाओगे कि ये जो Br attached है, ये Br किस कार्बन से अटैच्ड है, ये कार्बन कार्बन के डबल बॉन्ड के नेक्स्ट कार्बन से अटैच्ड है और ऐसे कार्बन को हम कहते हैं एलिलिक। मतलब जो कार्बन कार्बन डबल बॉन्ड के यहाँ से जो अटैच रहता है उसे कहते हैं एलिलिक और इसीलिए option A is the correct answer. Which of the following is an example of vicinal dihalides? Vicinal dihalides मतलब क्या होता है? सबसे पहले तो ये देखो विसिनल डाईहैलाइड्स। विसिनल डाईहैलाइड्स में जो होता है वो होता है कि अगर दो कार्बन एटम्स है तो एडजेसेंट कार्बन एटम पे अगर कोई हैलोजन अटैच रहता है तो उसे कहा जाता है विसिनल डाईहैलाइड्स। तो इसमें आप देख सकते हो कि यहाँ पर जो ये 1,2 डाइक्लोरोइथेन जो है वही है विसिनल डाईहैलाइड्स। फिर आते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर, वो है ethylidene chloride is an example of. तो इथिलीडीन क्लोराइड जो है वो हमें देखना है कि किसका एग्जाम्पल है। तो यहाँ पर देख सकते हैं इथिलीडीन क्लोराइड में क्या हो रहा है कि ये जो दो कार्बन एटम है और इस दो कार्बन के एटम सेम कार्बन के एटम के ऊपर क्या है, ये जो है क्लोराइड क्लोराइड अटैच्ड है और इसीलिए ये एग्जाम्पल माना जाता है जेम डाई हैलाइड का। फिर आते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर, which is the correct IUPAC name for the following. ठीक है, तो आप इसको थोड़ा सा स्प्रेड कर लीजिए। जब आप इसको स्प्रेड करोगे तो ये बन जाएगा CH2CH3। अब देखिए जरा यहाँ से अगर हम देखें तो 1 2 1 2 3 और 4 इस तरीके से पोजीशन बन रही है। तो हम कहेंगे 1 bromo 2 methyl butane, it means option 1 is correct one. ठीक है, उसके बाद में आते हैं हमारे क्वेश्चन नंबर 6 की तरफ, राइट। क्वेश्चन नंबर 6 की तरफ जब हम आते हैं तब हम देख लेते हैं कि यहाँ पर किस तरीके से करना है हमें। तो अब देखिए क्वेश्चन नंबर 6 की तरफ आ चुके हैं हम। क्वेश्चन नंबर 6 देखिए, क्वेश्चन नंबर 6 में हम कैसे करेंगे। The IUPAC name of the compound is, ये कंपाउंड दिया गया है हमें, इस कंपाउंड का IUPAC name जो है वो है, इसको थोड़ा सा डाउन कर रही हूँ मैं, IUPAC name, ठीक है। अब इसका करेक्ट IUPAC name मुझे फाइंड आउट करना है। तो इसका करेक्ट IUPAC name क्या होगा, देखो यहाँ पर फ्लोरो है, नाइट्रो है, मिथाइल है, जिसमें से सबसे ज्यादा अल्फाबेटिकली F आता है, इसीलिए 1, 2 और 3। तो हम इस बेसिस पे कहेंगे यहाँ पर 3 और ये हो जाएगा 4। तो इस बेसिस पे हम कहेंगे कि 1 fluoro 2 nitro 4 methyl, but अगर अल्फाबेटिकली अरेंज करने जाएंगे तो ये हो जाएगा 1 fluoro 4 methyl and 2 nitro benzene is the correct answer. फिर आते हैं हम क्वेश्चन नंबर 7 की तरफ। क्वेश्चन नंबर 7 क्या कह रहा है, which of the following is most preferred to prepare alkyl chloride from alcohol. Alcohol से अगर अल्काइल क्लोराइड बनाना है तो इसमें से सबसे ज्यादा कौन सा प्रिफर किया जाता है, तो प्रिफर जो किया जाता है वो होता है SOCl2, क्योंकि SOCl2 जब बनता है तो ये इसके साथ में ये क्या बनाता है, ये क्या करता है एक्चुअल में, ये RX भी बनाएगा और साथ में मतलब ये रिएक्शन हो रही है ROH के साथ, RX भी बनाता है, साथ में ही इसमें SO2 और Cl2 gas जो है ये रिलीज होती है, जो कि क्या होती है, ये एक HCl gas release होती है और ये दोनों गैसेस रिलीज होने की वजह से हमें काफी हद तक प्योर RX हमें मिल सकता है। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर। Arrange the following compounds in increasing order of their densities. Increasing order of densities हमें अरेंज करना है इसमें। तो आप देख सकते हो इसमें जो ऑप्शन जो हमें दिखेगा इसमें देखो सबसे पहले तो इसमें क्या है, एक क्लोराइड, इसमें कुछ भी नहीं है, मतलब इसकी डेंसिटी क्या होगी, सबसे कम होगी। उसके बाद में आता है हमारा एक सब्सटीट्यूट, फिर दो सब्सटीट्यूएंट आते हैं और एक ऐसा सब्सटीट्यूएंट आता है जो उससे भी बिगर है। It means इसका जो डेंसिटी की अगर हम बात करें तो option A is the correct answer, option A is the correct answer. चलिए अब आते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चंस की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या बोला गया है हमसे, arrange the following compounds in increasing order of their boiling point. Increasing order of boiling point से हमें अरेंज करना है। तो अभी देखो आप जब increasing order of boiling point जब हम डिस्कस करते हैं तो हमें है ना एक कॉन्सेप्ट पता होना चाहिए कि बॉइलिंग पॉइंट इंक्रीज होता है, बॉइलिंग पॉइंट इंक्रीज होता है with increase in surface area. जैसे ही सरफेस एरिया इंक्रीज होगा तो उसी बेसिस पे बॉइलिंग पॉइंट भी इंक्रीज होता है। तो इस बेसिस पे अगर हम देखें तो सरफेस एरिया क्या है, सरफेस एरिया किसका ज्यादा है किसका कम है, आप अगर आइडेंटिफाई करते हो तो सरफेस एरिया क्या होगा, ये क्या है हमारा स्ट्रेट चेन है तो इसका सरफेस एरिया सबसे ज्यादा होगा। तो इस बेसिस पे अगर मैं देखूं तो option C is the correct answer. अब आते हैं हमारे क्वेश्चन नंबर 10 के ऊपर। क्वेश्चन नंबर 10 क्या कह रहा है? कह रहा है कि chlorobenzene is formed by reaction of chlorine with benzene in the presence of AlCl3। AlCl3 के प्रेजेंस में ऐसा होता है तो which of the following species attacks the benzene ring in this reaction, right? तो इन this reaction कौन सी जो है बेंजीन पे अटैक करती है? तो अगर आप ये देखोगे तो यहाँ पर क्या है हमारे पास में AlCl3 है, AlCl3 as a reagent है, और यहाँ पर क्या होता है कि chlorobenzene is formed by reaction of chlorine with benzene, है ना। क्लोरीन इस तरीके से अटैच रहता है तो ये लोन पे ये क्लोरीन ले लेता है और ये जो होता है हो जाता है Cl positive. It means option B is the correct answer. Which reagent will you use for the following reaction? Following reaction करने के लिए आप कौन सा रिएजेंट यूज करोगे? तो देखो यहाँ पर एक अल्केन दिया हुआ है, एल्केन में आपको क्या करना है, आपको जो है एल्काइल हैलाइड के प्रोडक्ट्स बनाने हैं, ऐसा उनका कहना है। तो आप बताइए मुझे कौन सा यूज करेंगे? हम ये यूवी सनलाइट के प्रेजेंस में और Cl2 के साथ में करेंगे। अब आते हैं next, the reagents in for the following conversion is. अब देखो हमारे पास में क्या है, यहाँ पर जो हम रिएक्शन देख रहे हैं, यहाँ पर देखो क्या है हमारे पास में Br CH2Br और फिर सिंगल बॉन्ड CH2Br है ना, CH2 CH2, क्योंकि यहाँ पर जो है सिंगल बॉन्ड Br है, ये Br। अब इसकी रिएक्शन हम किसके साथ करवाए कि हमें क्या हो जाए, ट्रिपल बॉन्ड मिले। तो इसके लिए पहले तो हम एलिमिनेट कर लेंगे। It means अगर हम अल्कोहलिक KOH अगर यूज करते हैं और NaNH2 को फॉलोड करते हैं तो ये हमें प्रोडक्ट जो है डिजायर्ड प्रोडक्ट मिल जाएगा। फिर आते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या दिया है, क्वेश्चन नंबर 13 में, चलिए देख लेते हैं। इसमें दिया है the order of reactivity, the order of reactivity of following alcohol with halogen acid is. Order of reactivity आपको फाइंड आउट करनी है। तो ऑर्डर ऑफ रिएक्टिविटी जो रहेगी ये रहेगा ऑप्शन बी। ऑप्शन बी ऐसा क्यों होता है, क्योंकि ये जो है अल्कोहल ये 3 डिग्री अल्कोहल है, यहाँ पर जो अल्कोहल मिल रहा है आपको ये 2 डिग्री अल्कोहल है, और यहाँ पर जो अल्कोहल मिल रहा है वो 1 डिग्री अल्कोहल है। और हमेशा जो रिएक्टिविटी रहेगी वो 3 डिग्री रहेगी, 2 डिग्री और 1 डिग्री रहती है। अब आते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर, question number 14। In which of the following molecule carbon atom mark with asterisk is symmetric और नॉट। तो हमें बताना है कि जो कार्बन जो मार्क है वो सिमेट्रिक है या फिर नहीं है। तो सबसे पहले तो देखो असिमेट्रिक कार्बन किसे कहते हैं। असिमेट्रिक कार्बन उसे हम कहते हैं कि carbon atom Carbon atom having four different groups, four different group अगर अटैच्ड है तो उसे कहा जाता है असिमेट्रिक कार्बन एटम। जैसे कि अगर इसमें देखूं तो देखो यहाँ पर इस वाले ऑप्शन में देखो H, I, Cl और Br, ये चार अलग अलग ग्रुप जो है ये यहाँ पर अटैच्ड है, राइट। इसमें क्या है, चार अलग अलग ग्रुप यहाँ पर अटैच्ड है। सिमिलरली हमें फाइंड आउट करना पड़ेगा कि इसमें से और कौन सा ऑप्शन है। तो सेकंड में भी देखो, सेकंड में भी क्या है, 1, 2, 3 और 4, ये अलग अलग ग्रुप अटैच्ड है। यहाँ पर भी देखो ये भी सब अलग अलग ग्रुप अटैच्ड है, बट इसमें जो है हमारा लास्ट वाला, इसमें दो सिमिलर ग्रुप अटैच्ड है, इसीलिए option B is the correct answer. अब आते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, क्वेश्चन नंबर 15। क्वेश्चन नंबर 15 कह रहा है कि which of the following structure is enantiomeric with molecule given below. ठीक है, तो जो गिवन बिलो मॉलिक्यूल है उसके साथ में कौन सा एनांशियोमेरिक है। तो अभी सबसे पहले तो हम ये पता कर लेते हैं कि एनांशियोमेरिक मतलब क्या होती है। एनांशियोमेरिक मतलब होती है ऐसी सुपरइम्पोजेबल मिरर इमेजेस। हम कहेंगे कि एनांशियो मतलब क्या होते हैं, mirror images which are non superimposable. कैसी है वो, नॉन सुपरइम्पोजेबल है, नॉन सुपरइम्पोजेबल है, राइट। तो अगर ऐसी मिरर इमेजेस जो नॉन सुपरइम्पोजेबल है उन्हें कहा जाएगा एनांशियोमर्स। और इस ऑप्शन, इसमें जब हम देखते हैं कि सभी ऑप्शंस में, तो इसमें से सिर्फ ये एक इमेज ऐसी है जो क्या है, नॉन सुपरइम्पोजेबल है। अब आते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर, क्वेश्चन नंबर 16 क्या कह रहा है ये, two possible stereo structures of CH3, CHOH, COH which are optically active are called. ठीक है, तो ऐसे इसमें इसको क्या कहते हैं, इसको कहते हैं एनांशियोमर्स, इसे कहते हैं हम एनांशियोमर्स। नेक्स्ट देखो, alkyl halides undergoing nucleophilic bimolecular substitution involve inversion of configuration. देखो इसके क्वेश्चंस जो है काफी कुछ अच्छे क्वेश्चंस हम कहेंगे, सिमिलर क्वेश्चन से। देखिए अगर आप इसको ध्यान से सॉल्व कीजिए, इन सब के आंसर्स जो है आपको NCERT में ही मिलेंगे। ठीक है, सो I hope आज का वीडियो ये आपके लिए हेल्पफुल रहा होगा। Thank you students and have a good day ahead.